नमस्कारम सद्गुरू पहला सवाल लावन्या ने पूछा है सद्गुरू दो दिन पहले आपने कहा था कि वाइरस आपको मारना नहीं चाता और आपका शरीर उनका घर है कुछ लोग जो ट्विटर पर दावा करते हैं कि वे बुद्ध जीवी हैं संदर्ब से बाहर जाकर इस वाकी का मजाक उड़ा रहे हैं क्या आप सपश्ट कर सकते हैं कि क्या या सच है कि वाइरस हमें मारना नहीं चाता है देखिए इंसानों को छोड़ कर कोई भी दूसरा प्राणी अपने घर को नश्ट नहीं करना चाता केवल इंसान ही हैं जो ऐसा करने के लिए जाने जाते हैं तो वे भी इसे जान बूच कर नहीं करते अंजाने में वैसा करते हैं इसी तरह वाइरस भी इसे अंजाने में करता है वो आपके अंदर रहना चाहता है लेकिन वो अपना काम कुछ ज्यादा ही कर देता है जिससे आप और मैं मर सकते है मुझे आपको ये बताना चाहिए मेरी उम्र सत्रा साल की थी तब तक मुझे खसरा हो चुका था मुझे टाइफ़ाइड हुआ था और दोबारा भी हुआ मुझे बड़ी माता आई थी देखे मेरी नाक पर इसका सबूत है हर तरह की चीजें छोटी उम्र के बच्चों और लड़कों को जो कुछ भी हो सकता था लेकिन इस सब के दौरान मैं कभी भी इसने मुझे कभी भी बिस्तर पर नहीं लिटाया यहां तक कि जब मुझे दोबारा टाइफाइड हुआ मैं तेज बुखार में भी खेलता रहा और चीजें करता रहा बस एक फायदा ये था कि आपको स्कूल नहीं जाना पड़ता था तो मुझे ये चीजें पसंद है लोग उसे जो भी नाम दें मुझे ये चीजें अच्छी लगीं क्योंकि आपको स्कूल नहीं जाना पड़ता था आप ओफिशियली बंक मार सकते थे लेकिन जब मैं सत्रा साल का था मुझे हैजा हो गया तब मैंने इस कमबक्त चीज को देखा जैसे ही मुझे पता चला कि मुझे ये है उसके دो घंटे के भीतर ही इसने मुझे चित करके ठंडा कर दिया मैं लगभग बेहोश हो गया था मैंने अपनी माँ अपनी दादी सब को रोते हुए सुना अरे हमने लड़का खो दिया और मेरी दादी मेरी नाख को छो रही थी हे भगवान नाक ठंडी हो चुकी है ये मर चुका है हर कोई रो रहा है और मेरे पिता वो वो एक डॉक्टर है वो सब कुछ करने की कोशिश कर रहे हैं फिर दो और डॉक्टर आए और वास्तों में मेरे प्राण निकल रहे थे बस दो घंटों के अंदर लेकिन अगली शाम तक मैं उठकर बैट गया दूसरे दिन मैं उठकर बाहर जाने लगा उन्होंने कहा तुम बाहर नहीं जा सकते और उन्होंने मुझे कमरे में बंद कर दिया लेकिन मैंने कहा कि कम से कम मुझे चछत पर रहने दीजिए ताकि मैं थोड़ा चल फिर सकूँ फिर उन्होंने मुझे छट पर रहने दिया फिर इसने मुझे परिशान कर दिया अब तक मुझे बहुत सी चीजें हो चुके थी मैंने उनका मज़ा लिया क्योंकि उन्होंने मुझे स्कूल जाने से रोका लेकिन अब इस कमबक्त अंजान चीज ने मुझे इस तरह धराशाई किया कि मैं लगबग मर ही गया तो मैं कुछ जानना चाहता था ये इंटरनेट और गूगल के दिन नहीं है कि आप बस यूही पूछ ले तो मैंने स्कूल की लैबरेरी में जाकर लैबरेरियन से पूछ ताच की और उन्होंने मुझे रोगाणूओं के बारे में एक किताब दी मैंने शब्द को तब तक नहीं सुना था क्योंकि मैं बैलोजी की क्लास में कभी कभार ही गया था तो मैंने उस किताब को पूरी तरह पढ़ा उसमें कई तरह की चीजें थी और वो क्या करते हैं और सब कुछ तब ये मुझे परिशान कर रहा था कि कैसे एक छोटी सी चीज जिसे मैं देख भी नहीं सकता मुझे इस तरह धराशाई कर सकती है फिर मैंने आकर अपने पिता जी से बात चीत की वे एक कुशल चिकित सकते और तब उन्होंने मुझे बहुत सी बाते समझाई और मैंने कहा मुझे ये पसंद नहीं है इस कमबक्त चीज ने मुझे लगबग मार ही दिया ये क्या है तब वो मुझे कई बातें बता रहे थे कि ये चीजें क्या है वो बातें अभी मेरे साथ है मुझे अभी भी उनका कहा हर शब्द याद है और जो मैंने उस किताब में पढ़ा था वो भी क्योंकि मैंने इस चुनोती का अनुभव किया था मेरे साथ जो हुआ था वो लगभग जान लेवा था तो मैं डरा हुआ नहीं था लेकिन ये हौकी मैच या क्रिकेट मैच में बुरी तरह हार जाने जैसा था मेरे अंदर इस तरह की भावना थी तो रोगाणू क्या है चाहे वो बैक्टीरिया हो या वाइरस उनकी कई किसमे है एक बात तो ये है कि उदाहरन के लिए अभी कोरोना देखिए ये जानवरों के शरीर में अच्छे से रह रहा था उनमें से किसी को भी मारे बिना अब ये इनसानों के शरीर में आ गया है और ये अभी भी वही कर रहा है जो ये किसी जानवर के शरीर में कर रहा था लेकिन हम जेल नहीं पा रहे हैं और हम मर रहे हैं अब ये भी स्पष्टे रूप से स्थापित हो चुका है कि ज्यादा तर लोग जिनका इम्यून सिस्टम अच्छा है वो ठीक हो रहे हैं लेकिन जिन लोगों का इम्यून सिस्टम कमजोर है, वे दुरभाग से इसके शिकार बन रहे हैं। इससे क्या पता चलता है? इससे केवल ये पता चलता है कि ये जीना चाहता है। लेकिन ये एतने आकरामक तरीके से जीता है कि हम मर सकते हैं। कई वेग्यानिक इसके बारे में बात कर रहे हैं। लेकिन जब मैंने ये सब पढ़ा था, मैं उस समय केवल 17 साल का था। मैं चाहता हूँ कि आप इसे याद रखें। तब भी ये समझाया गया था। मुझे लेखक का नाम याद नहीं है वरना मैं वो भी बता देता। उस समय भी उन्होंने सपष्ट रूप से समझाया था कि ज्यादतर वाइरस और बैक्टीरिया जो हमारे अंदर प्रवेश करते हैं, जो अभी हमारे अंदर हैं, वे कई तरह से हमारी जीवन प्रक्रिया की साहता कर रहे हैं। हमें नुकसान नहीं पहुचा रहे, वे एक समय बहुत हानी कारक रहे होंगे, लेकिन वे समझते हैं कि अगर वे इस तरह रहेंगे, तो वे अपने ही घर को नश्ट कर देंगे, तो वे कुछ समय बात खोद में बदलाव लाकर थोड़े मन्द हो जाएंगे, और हमारे साथ सीख लेंगे, वे आराम से दूसरे जानवरों के साथ रह रहे थे, दूसरे जानवर आराम से उनके साथ रहे रहे थे, वे भी यह जीवन की प्रकृती है कि एक के अंदर एक, एक के अंदर एक कई सारे जीवन रूप, जीवन के खर्बों रूप, सभी एक दूसरे में अगर आप एक मेंटोक्स टेस्ट कराते हैं मैं भारतियों की बात कर रहा हूँ क्योंकि अभी पिछले तीन चार हफ्तों से हम देख रहे हैं कि कौन विदेशी है कौन भारतिय है किसी नसली भेदभाव के करण नहीं हम जानना चाहते हैं कि वे कहां से आए हैं क्या वे इटली या चीन से आए हैं वे कहां से आए हैं देखिए अभी इटली में चीन से ज्यादा खराब हालत है बहुत ही दुर्भाग्य पूर्ण स्थिती लेकिन ये उदाहरन के लिए अगर आप भारतियों के लिए Mantox test कराते हैं तो लगभग हम सभी Mantox test में fail हो जाएंगे Mantox test tuberculosis bacteria के लिए होता है लगभग सभी भारतिये इस test में fail हो जाएंगे क्योंकि हम सभी के अंदर काफी मात्रा में tuberculosis bacteria मौजूद हैं लेकिन हमें एक बिमारी के रूप में tuberculosis नहीं है तो उन्होंने इसे एक नया नाम दिया वे इसे primary complex या कुछ और कह रहे हैं जो बच्चों में होता है लेकिन ये कुछ लक्षन दिखाता है हम सभी के अंदर ये bacteria है हम Mantox test में fail हो जाएंगे लेकिन हमारे अंदर tuberculosis के कोई लक्षन नहीं है क्योंकि हमने उनके साथ रहना सीख लिया है उन्होंने हमारे साथ रहना सीख लिया है वे जानते हैं कि अगर वे बहुत आक्रामक तरीके से रहेंगे जैसे हम अभी इस ग्रह पर रह रहें है उन्हें पता है कि वे अपना घर खो देंगे इसलिए वे खुद को बदल कर थोड़ा मंद जीवन बना लेंगे तो ये कोई नया रॉकेट सैंस नहीं है ये हमेशा से मौजूद रहा है कम से कम पिछले सौ सालों में ये मौजूद रहा है तो ये लोग जो बुद्ध जीवी होने का दावा करते हैं ऐसा लगता है कि वे अपने हाई स्कूल में भी नहीं गए क्योंकि मैं उस समय अपनी हाई स्कूल में था जब मैंने ये पढ़ा ये हमारे लैब्रेरी का एक हैसा था इसलिए ये शायद टेक्स्ट बुक में भी रहा होगा लेकिन मैंने टेक्स्ट बुक नहीं पढ़ी शायद ये बुद्ध जीवी अपने हाई स्कूल तक भी नहीं पहुँच पाए उन्हें लगता है कि ट्विटर पर होने के लिए ज़रूरी क्वालिफिकेशन ये है कि उनके पास चड़िया जतना दिमाग होना चाहिए इस समय में जब एक आपदा हमारे सामने खड़ी है और इंतजार कर रही है देश के लिए, दुनिया के लिए इस हद तक कि अभी कई देश अपने ही लोगों के खिलाफ अपनी सेनाओं को खड़ा कर रहे हैं आपको समझना होगा कि मामला कितना गंभीर है ये मामला कितना गंभीर है कि अमेरिका की पूरी सेना सडकों पर खड़ी है अपने लोगों को बाहर आने से रोकने के लिए भारतीय पुलिस सडकों पर खड़ी है पूरे जोर से इसे लागू कर रही है ऐसा इसलिए है क्योंकि उन्हें अहसास है कि ये मामला कितना गंभीर है लेकिन इस तरह के समय में भी ये लोग खड़े नहीं हो सकते और अपने आज पास के किसी व्यक्ति के लिए कुछ उपयोगी और सकरात्मक चीज नहीं कर सकते वे सिर्फ यही बखवास करते रहते हैं उन्हें लगता है कि उन्हें डॉक्टरेट मिल गया या वे ट्विटर पर डॉक्टर बन गया उन्हें कम से कम पक्षियों का डॉक्टर बन जाना चाहिए ये बहुत अफसोस की बात है कि अबादी का एक ऐसा हिस्सा है जो इस बात की परवाह नहीं करता कि उनके आसपास के लोगों के साथ क्या होता है या देश के साथ क्या होता है या बाकी की मानवता के साथ क्या होता है उनके पास सिर्फ अपशब्द हैं वे हर समय जहर उगलते रहते हैं तो मुझे उमीद है कि कम से कम वाइरस उनके जहर का इलाज कर देगा इन कुछ दिनों इन कुछ दिनों में अकेले रहकर मुझे उमीद है कि वे खड़े होकर कुछ हुपयोगी करेंगे कुछ करें, आप जो भी हैं, मुझे नहीं पता कि आप कौन हैं आप जो भी हैं जो ऐसी फाल्तु बातें कर रहें हैं खृपया कुछ छोपियोगी करें समस्या क्या है? मुझे पता है कि आपकी समस्या क्या है मैं भी इस बारे में बात नहीं करना चाहता अभी हमारे सामने एक अटल आपदा है अगर हम इस्थिती को ठीक से नहीं सम्हालते तो हम एक बड़ी आपदा की ओर बढ़ रही है जहां लाखों लोगों का जीवन खत्म हो सकता है जब परिस्थिती ऐसी है आपके वल यही कर पा रहे हैं जब मैंने कहा कि यह समय नहीं है हमारी स्वास्थ प्रणाली के आलोचना करने का यह हमारे स्वास्थ मंत्राले के आलोचना करने का यह सही समय नहीं है यह ऐसा समय है जब हर किसी को खड़े होकर कुछ करना चाहिए जो कुछ भी छोटी-छोटी सकारात्मक चीज़ें हम अपने जीवन में कर सकते हैं क्योंकि ये साधारन समय नहीं है लोगों की एक पीड़ी के रूप में हमने कभी इस तरह की परिस्थिती का सामना नहीं किया है लोगों को ये समझना होगा हमने कभी भी इस तरह की परिस्थिती का सामना नहीं किया है ये आपके देशों में हुए युद्धों के तुलना में एक बड़ी इमर्जेंसी है ये हर उस चीज से बड़ी इमर्जेंसी है जिसे आपने जाना है ये बहुत ज्यादा तबाही मचाए बिना गुजर सकती है अगर हम जिम्मेदारी से पेश आएं और जरूरी सकारात्मा काम करें मैं उनसे भी यही निवेदन करता हूँ इससे फर्क नहीं पड़ता भले ही उनके दिमाग का साइस चड़िया जितना हो मैं कह रहा हूँ कि चड़ियाएं भी योगदान दे सकती है मैं चार्ण होर्ण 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 हो है